दोस्तों, बालों का सफेद होना एक ऐसी समस्या है जिससे आजकल हर दूसरा तीसरा इंसान परेशान है। यहां तक कि बच्चों के भी बाल आजकल सफेद होने लगे हैं। अगर आप इस तरह की समस्या का सामना कर रहे हैं तो आज इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताने वाला हूं जिसे अगर आप नियमित रूप से इस्तेमाल करना शुरू कर दें तो इससे आपके बालों का सफेद होना रुक जाएगा और जो बाल आपके पहले से सफेद हो चुके हैं वो भी किसी हद तक वापस काले होने लगेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस दिलचस्प वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बालों का सफेद होना क्या है? बालों का सफेद होना एक प्राकृतिक प्रक्रिया है जो उम्र के साथ होती है। यानी अगर आपके बाल सफेद हो रहे हैं तो वो कोई बीमारी नहीं है। इसे आप आराम से एक प्राकृतिक घटना के तौर पर ले सकते हैं। लेकिन आजकल क्या हो रहा है? आजकल आप देखिए कि 20 साल के जवानों में, 25 साल के जवानों में, यहां तक कि मैंने देखा है 8 साल के और 10 साल के बच्चों में भी बालों के सफेद होने की शिकायत आ रही है। आखिर इसकी क्या वजह है? इसकी बहुत सारी वजह हो सकती है। आजकल जिस माहौल में हम रह रहे हैं वहां इतना ज्यादा प्रदूषण है। यह प्रदूषण हमारे बालों को खराब कर रहा है, उन्हें सफेद कर रहा है। जो खाना हम खा रहे हैं उनमें इतने ज्यादा रसायन मिले हुए हैं कि ये रसायन भी हमारे बालों के रंग को खराब कर रहे हैं, हमारे बालों को सफेद बना रहे हैं। इसके साथ साथ यह तनाव है या और भी बहुत सारी समस्याएं हैं, जैसे कि व्यायाम का न करना, रक्त संचार का सही न होना, ये भी हमारे बालों को खराब करने के लिए बहुत जिम्मेदार हैं। अब इन कारकों को तो आप नहीं बदल सकते दोस्तों। यह प्रदूषण आपके बस की बात नहीं है, ना मेरे बस की बात है। तनाव में रहना भी आजकल हमारी मजबूरी है, क्योंकि इतना ज्यादा प्रतिस्पर्धा हर तरफ है। तो हम क्या कर सकते हैं? हम प्रकृति का सहारा ले सकते हैं। कुछ ऐसी चीजें हैं जो प्रकृति ने हमें दी है, जिन्हें अगर हम इस्तेमाल करें तो इससे हमारे बालों के सफेद होने की प्रक्रिया को धीरे-धीरे कम कर सकते हैं और इसे उलट भी सकते हैं। अगर आपकी उम्र 40 या 45 साल से ऊपर है और आपके बाल सफेद हो रहे हैं तो उस स्थिति में दोस्तों आपके जो बाल हो चुके हैं वो वापस काले नहीं हो सकते। लेकिन अगर आपकी उम्र 30 साल से कम है या 35 साल से कम है तो उस स्थिति में आपके जो बाल हैं, अगर आप इस नुस्खे का इस्तेमाल करेंगे तो हद तक ये आपके सफेद बाल भी वापस काले हो सकते हैं। लेकिन चाहे आपकी उम्र कुछ भी हो, चाहे आपकी उम्र 40 हो, 45 हो या 50 हो, इस नुस्खे का इस्तेमाल करने से आप एक चीज जरूर कर सकते हैं और वो ये कि आपके बालों के सफेद होने की गति को आप धीमा जरूर कर सकते हैं।
इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले लेना है सरसों का तेल। और ये सरसों का तेल जो आपको लेना है, ये पैकेट वाला नहीं लेना है, ब्रांडेड नहीं लेना है। ये सरसों का तेल आपको लेना है सीधे वहाँ से जहाँ पर यह तेल निकलता है। दोस्तों, हर एक शहर में कुछ ऐसी दुकानें होती हैं, कुछ ऐसे लोग होते हैं जो तेल निकालने का काम करते हैं। अब आपको वहाँ क्या बोलते हैं, वो मुझे नहीं पता। लेकिन आप तलाशिए ऐसी जगह जहाँ पर तेल निकाला जाता है। उस दुकान पर जाइए और अपने सामने सरसों का तेल निकलवाइए और पीली सरसों का तेल लीजिए। दो तरह के होते हैं तेल सरसों के, एक पीली सरसों का और एक काली सरसों का। तो आपको पीली सरसों का तेल लेना है और अपने सामने निकलवाना है ताकि आप सुनिश्चित कर सकें कि जो तेल आप ले रहे हैं वो कच्चा है, बिना छानने वाला है और इसमें कोई रसायन वगैरह इस्तेमाल नहीं हुए हैं। अगर आपके पास सरसों का तेल उपलब्ध नहीं है, बहुत सारी जगहों पर नहीं मिलता है, तो उस स्थिति में आप नारियल का तेल भी ले सकते हैं। लेकिन नारियल का तेल भी सुनिश्चित करें कि जो आप ले रहे हैं वो ऑर्गेनिक है, उसमें कुछ मिलावट या कोई रासायनिक प्रक्रिया नहीं हुई है। दूसरी चीज जो इसमें आपको चाहिए वो है भृंगराज। दोस्तों, भृंगराज एक ऐसी जड़ी बूटी है जो आयुर्वेद में बहुत ही ज़्यादा जानी मानी है आपके बालों की सेहत के लिए। वास्तव में भृंगराज को इस्तेमाल करने से आपका दिमाग भी तेज होता है। तो भृंगराज को इसमें अगर आप डालेंगे तो इससे आपके बालों की सेहत में सुधार होगा और आपके बाल भी काले बने रहेंगे। इसके अलावा आपको चाहिए जटामांसी। जटामांसी भी एक जड़ी बूटी है जो आयुर्वेदिक है और इसका नाम जटामांसी इसलिए है कि जटा का मतलब होता है बाल और मासी का मतलब होता है मानव की तरह, यानी इंसान की तरह। तो ये जो जड़ी बूटी है, ये दिखने में कुछ कुछ इंसान के बालों की तरह होती है, छोटी की तरह होती है, इसलिए इसे जटामांसी बोलते हैं। जटामांसी भी एक बहुत ही प्रभावी जड़ी बूटी है जो आपके बालों को मज़बूत बनाती है और उन्हें काला बनाए रखती है। इसके अलावा आपको चाहिए सूखे हुए आंवले। आंवला, जैसा कि आप जानते ही हैं, आपके बालों के लिए बहुत ही प्रभावी होता है। वास्तव में बचपन से आपने देखा होगा, आंवला के तेलों के बहुत सारे विज्ञापन आपको देखने को मिलते हैं। डाबर आंवला तेल, शांति आंवला तेल और इस तरह के। इससे आपको ये तो अंदाजा होगा ही कि आंवला आपके बालों के लिए अच्छा है। आंवला को नियमित रूप से इस्तेमाल करने से भी आपके बाल काले बने रहते हैं। चाहे आप आंवला को खाएँ, चाहे मुरब्बे की शक्ल में या इसे आप लगाएँ, दोनों ही रूप में ये आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके अलावा आपको चाहिए मेथी के बीज, यानी मेथी दाना।
मेथी दाना दोस्तों, ये भी आपके बालों की वृद्धि के लिए और आपके बालों के रंग को बनाए रखने के लिए बहुत ही अच्छी है। तो ये सारी चीजें आपको ले लेनी है। अब इसे बनाना कैसे है वो आप समझ लीजिए। आपको क्या करना है, आपको 200 ml सरसों का तेल लेना है और इसे एक कांच के जार में भर लेना है। कांच का ही जार दोस्तों आपको लेना है, प्लास्टिक वगैरह का जार आपको नहीं लेना है, क्योंकि अगर आप प्लास्टिक का जार लेंगे और उसे बाद में धूप में रखेंगे या गर्मी में रखेंगे तो उसके प्लास्टिक के विषाक्त पदार्थ उस तेल में आ जाएंगे। तो इससे आपको बचना है, आपको कांच का ही जार इस्तेमाल करना है। तो कांच के जार में आपको 200 ml सरसों का तेल डालना है और इसके बाद आपको लेना है 20 ग्राम भृंगराज, 20 ग्राम आपको लेना है जटामांसी, 25 ग्राम आपको लेने हैं सूखे हुए आंवले और 25 ग्राम आपको लेनी है मेथी दाना। कि आपको क्या करना है, आपको भृंगराज को छोटे छोटे टुकड़ों में काटना है और इसी तरह से जटामांसी को भी आपको बारीक काटना है और इन दोनों चीजों को अच्छी तरह से इस तेल में डालकर आपको भिगो देना है। बाकी जो दो चीजें आपकी बची हैं उन्हें क्या करना है, आंवला आप सूखा हुआ ले लीजिए और उसे खरल में हल्के हाथ से कूट लीजिए। बहुत ज्यादा बारीक आपको नहीं करना है, उसे कूट लेना है। कूटने के बाद ये आंवला भी आप इसमें डाल दीजिए और इसी तरीके से आप जो मेथी दाना आपने लिया है उसे भी हल्के हल्के कूट लीजिए। बहुत बारीक नहीं करना है, मोटा रखना है और इसे कूटकर भी आप इस तेल में डाल दीजिए। ये सब चीजें आपकी तेल में अच्छी तरह से डूब जानी चाहिए। इसके बाद आप इस जार के ढक्कन को अच्छी तरह से बंद कर दीजिए और इस जार को आप धूप में रख दीजिए लगभग 10 से 12 दिन के लिए। 10-12 दिन लगातार आप इसे धूप दिखाइए और इसके बाद इस तेल को आप ले लीजिए और एक लोहे की कढ़ाई में इसे डाल दीजिए। ध्यान रखिए कि जो आप ले रहे हैं वो लोहे की ही होनी चाहिए, नहीं है तो कोई और बर्तन है, लेकिन होना चाहिए लोहे का ही। एल्यूमिनियम का या स्टील का बर्तन आपको इस्तेमाल नहीं करना है। लोहे के बर्तन में आप ये तेल डालिए और उसके बाद इसे बहुत धीमी आंच पर रख दीजिए। ये भी आपको ध्यान रखना है कि तेज आंच ना हो, बहुत हल्की धीमी आंच पर इसे आप रख दीजिए और इसे पकने दीजिए। जब इसमें हल्की हल्की सी खटबड़ी आने लगे, बहुत ज्यादा उबालना नहीं है, आपको बहुत ज्यादा धुआं नहीं निकलना चाहिए। हल्की हल्की जब इसमें आपको लगे कि खटबड़ी सी आने लगी है और तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो इसे आप बंद कर दीजिए और इसे ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद इस तेल को आप छान लीजिए और वापस से एक शीशे के बर्तन में इसे भरकर रख लीजिए। इस तेल को आपको शुरुआत में एक महीने तक रोजाना अपने बालों में लगाना है। एक महीने के बाद आप वैकल्पिक दिनों में लगाना शुरू कर दीजिए, यानी एक एक दिन के।
जिस दिन भी आप लगाएंगे उसके अगले दिन सुबह में आपको किसी भी अच्छे सल्फेट फ्री शैम्पू से, बहुत ही माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को धोना है। और इसके साथ साथ ये ध्यान रखना है कि जब आप ज्यादा प्रदूषण में जाएं या ज्यादा देर धूप में जाएं तो अपने बालों को, अपने सिर को ढक कर रखें। मुझे यकीन है इस नुस्खे को जब आप इस्तेमाल करेंगे, इस तेल को जब आप लगाना शुरू करेंगे तो आपको लगभग एक से दो महीने के अंदर ही अपने बालों की वृद्धि में भी सुधार दिखेगा और इसके साथ साथ आपके जो बाल सफेद होने लगे हैं वो भी कम होने लगेंगे। अगर आपकी उम्र कम है तो आपके बाल धीरे धीरे वापस से काले भी होने लगेंगे। लेकिन इस पूरे प्रक्रिया के लिए आपको कम से कम छह महीने का समय चाहिए होता है। यानी ये कोई जादुई तेल नहीं है जो आप आज से लगाना शुरू करेंगे और कल से आपके बाल काले हो जाएंगे। आपके बालों का सफेद होने की प्रक्रिया को रुकने में, उसे धीमा करने में और आपके बालों को वापस से काला होने में कम से कम छह महीने लग जाते हैं। तो कम से कम छह महीने आप याद रखिए, इसको जरूर आपको इस्तेमाल करना है। इससे ज्यादा भी आपको इस्तेमाल कर सकते हैं, साल भर साल भर भी आपको इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कम से कम छह महीने तो जरूर इस्तेमाल करना है। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सभी के साथ शेयर कीजिए।